करते हैं कुपवाड़ा की ओर कुपवाड़ा में बर्फ में दब कर दो जवान शहीद पाँच लोगों की मौत जमुकश्मीर में मौसम का मिजास बदलने के बाद लगातार बर्फबारी हो रही है और बर्फबारी के कारण सरके बंद हो गई है जिस कारण लोगों को परिशानी का सामना करना पढ़ रहा है वहीं कुपवाड़ा में लगातार बर्फबारी हो रही है जिस वज़ा से कुपवाड़ा के हंदवाड़ा में महीम्स खलन हो किया है इसमें दब कर दो जवान शहीद हो गए हैं और पांच अन्य लोगों की भी बर्फ में दब कर मौत हो गई है मिली जानकारी के मुताबिक दोनों जवान हादसे के वक्त अपनी ड्यूटी पर तैनात थे और जैसे हादसे की सूचना मिली ततकाल सेना के अधिकारी और बचावती में मौके पर पहुँची अभी फिलहाल कुपवारा में LOC पर एक आर्मी कैम्प में हीम्स खलन हुआ है और जिसमें सेना के दो पोर्टर बर्फ की चपेट में आकर दब गए हैं और जानकारे मिलने पर मौजूद अन्य जवानों ने ततकाल उनका बचाव अभियान शुरू किया और जब तक जवानों ने दोनों पोर्टरों को बाहर निकाला तब तक उनकी सासे थम चुकी थी सेना के तरफ से जवानों की फैचान नहीं की गई है और वहीं गुलमर्ग और सोनमर्ग समेत सभी उच्च परवतिय इलाकों में बर्फबारी और श्रीनगर में बारिश से ठंड कप्रकोग बढ़ गया है और जम्मू में भी भारी बारिश जारी है